नमस्कार आप देख रहा हैं सेड़ी पोस्ट मैं हूँ अभिसेख मिस्रार अलोस्पा अध्यक्स उपेंद्र कुसवाहा आज गोपाल गंज पहुँचे थे और बेरिकेटिंग हटवा कर गोपाल गंज की सीमा में उन्होंने प्रवेश किया गोपाल गंज बोर्डर पर भी उनको रोकने की पूरी कोशिस हुई लेकिन वो नहीं माने आगे बढ़े तो मीरगंज में उनको अधिकारियों ने रोका और अधिकारियों के साथ उपेंद्र कुसवाहा की तीखी नोगजोग हुई है उपेंद्र कुसवाहा का वीडियो भी सामने आया है इस नोगजोग का ये खबर हम आपको दिखा चुके हैं लेकिन अब पूरा बयान इस मामले पर उपेंद्र कुसवाहा का सामने आया है उन्होंने कहा है कि मैं वो पालगन कोई राइटिक सभा करने नहीं जा रहा था कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी करने नहीं जा रहा था अब तो लोकडाउन 5 चल रहा है और कई चीजों की छूप मिली हुई है तो कहीं आ जा सकता है कोई भी व्यक्ति और मैं राइटिक सभा नहीं करने जा रहा था तो रोकना समझ से परे है उपेंद्र कुसवाहा ने क्या कहा है वो सुनिये और उपेंद्र कुसवाहा के जो समर्थक हैं कोई राज्टिक एक्टिविटी नहीं थी कोई पॉलिटिकल कार्करम नहीं था फिर भी रोका गया तो उपेंद्र कुछबाहा और उपेंद्र कुछबाहा के समर्थकों का यह बयान सुनिये कि यह बयां रहा है प्रशाशन के लोग है अब सीवान और गुपालों के बोड़र पर इंसे का गया कि आपको जाने की जाएदे नहीं है मिंधा उस्तानी एक काना परवारी हो है अब यहां भी रोका जा रहा है मुझे बाद समझ में नहीं आ रहे हैं कि यूं रोका जा रहा है पर सासन के लोगशें नहीं जाना चाहते कि लिए लग डाउन तो उस रूप नहीं कि एक्टिविटी किसी की बंद सरक्पर चलने की मना प्रशासें प्रशा प्ताएंजेंगे कि क्या कारण तबॉस्त कारण जाए तक क्या लगता है जाएंगे अब इस तरह के रवया होगा कि किसी की अक्टिविटी को आप रोप जी कैसे जनतंत्री चलेगा, कैसे इस सोसाइटी चलेगा, भेस लाइचे करेगा अब कितिघत रूप से कोई अक्टिविटी करने पर मनाई ही हो जाएच है लबदान का जो नार्म से है उस नार्म के सतार नहीं पहीं, अभी पोलिस अक्तिविटी नहीं करने संतुन जा नहीं हृए उनको सांतुन आदेने के लिए उनको संतुन देने के लिए उनको संथ हम परीच्टिती तो हम उनको घूर पर्रीग sanction it कि दरने के चाहि लोगोवर करने कि डिरे आधाय को उसके रोपर हो जो शेट करियें पर जहां के लिए जाओं से सुपतर्स भूपने करें कुशुषिक करेंगे जाये क्यों कि कि वाधरी आधरी से क्या है कि वंत्री गानी संनौ करोग मेंपरें आधर दॉल लुक में आधरि लुज नहीं कि मौफ और ऍप हुआ केलो ago तो दरसल गोपाल गंज ट्रिपल मंडर केस से ये मामला जुड़ा हुआ है तेजस्वी यादो के बाद उपेंद्र कुस्वाहा भी पीमसी एज जाकर आरजेवी नेता जेपी यादो से मिले थे मुलाकात के बाद एलान किया था कि मैं भी गोपाल गंज जाओंगा मैं गोपाल गंज जाओंगा और वहां पिर्तों के परिजन से मिलूँगा लेकिन उपेंद्र कुस्वाहा गोपाल गंज पहुचे लेकिन आगे नहीं जा पाए मिरगंज में उनको रोक दिया गया और अधिकारियों के साथ जो उनकी नोग जोख हुई है वो भी मैंने आपको दिखाया है पताया है सिटी पोस्ट ने आपको दिखाया है तो गोपाल गंज मामले को लेकर जो गर्माहट है वो खत्म होती नजर नहीं आ रही है तेजस्वी यादों के बाद उपेंद्र कुस्वाहा इस मामले को लेकर और आकरामक है आज को पाल गंज पहुँच भी गए लेकिन मीर गंज से आगे जाने से उनको अधिकारियों ने रोका और अब गुनों ने जो कुछ भी कहा है वो भी हमने आपको दिखाया है, सुनाया है तो इस ख़बर मितना ही अगर आपको हमारी ख़बर अच्छी लगे इसे अपने दोस्तों के साथ सेर करें हमारे यूटूब चैनल को सबस्क्राइब करें वेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी ख़बरें सबसे पहले आप तक पहुंचे प्यार समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद